हेलो एवरीवन, आप सभी को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आप लोगों को Bihar DLRS 2023 भर्ती जो है आपका अमीन का एग्जाम जो अभी हो रहा था फिलहाल चार तारीख से जो सत्रह अगस्त तक जो आपका एग्जाम जो चला है, ठीक है, उसमें जो आपका पेपर जो लीक जो हुआ है उससे रिलेटेड जो भी आपका जो क्वेश्चन पेपर जो वायरल हो रहा था उससे रिलेटेड जितने भी आपका पूरा सच क्या मामला है इसमें सब कुछ इसमें आपको डिटेल में बताने वाले हैं। पेपर में आज क्या दिया हुआ है, ठीक है, और इसमें कौन कौन क्या किसके ऊपर एक्शन लिया गया नहीं लिया गया सब कुछ इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये आज का जो पेपर है यानी कि उन्नीस अगस्त का ये पेपर का है, प्रभा ये इसका दैनिक भास्कर का ये, ठीक है। तो इसमें देखिए पढ़ के सुनाते हैं पूरा क्या है मामला, इसमें आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसमें अमीन बहाली प्रश्न पत्र वायरल केस, ठीक है, बीसी ई सी ई बी ने कहा परीक्षा प्रभावित करने को ऐसा किया गया है, ठीक है। अब देखिए मामला पूरा क्या है, तो के एस एम सॉल्यूशन पर केस दर्ज, सीफी ले रही परीक्षा उसे ही दिया जांच का जिम्मा, ठीक है, और सीफी ले रहा है एग्जाम, ठीक है, और इस उसी को दे दिया जांच का जिम्मा, ठीक है। तो देखिए क्या है पूरा मामला, पढ़ के सुनाते हैं पूरा। यहाँ से देखिए कि जो अमीन बहाली का प्रश्न पत्र वायरल होने के मामले में एयरपोर्ट थाना में केस दर्ज कर दिया गया है, ठीक है। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद B C E C E B ने बुधवार को प्रश्न पत्र वायरल होने के बाद एयरपोर्ट थाना को केस करने के लिए लिखित आवेदन दिया, ठीक है। जांच में पाया गया कि प्रश्न पत्र जो है ट्रांसपोर्ट नगर के आदर्श नगर स्थित के एस एम सॉल्यूशन स्थित ऑनलाइन परीक्षा केंद्र का है, ठीक है। B B B S E C B के अधिकारी उमाशंकर प्रसाद के बयान पर के एस एम पर केस दर्ज किया गया है, ठीक है। B C E C B के परीक्षा नियंत्रक ने केस दर्ज किए जाने की पुष्टि की है। बोर्ड की तरफ से कहा गया है कि ऐसा प्रतीत होता है कि उक्त परीक्षा केंद्र से प्रश्न का स्क्रीनशॉट लेकर उसे किसी माध्यम से बाहर भेजा गया और लैपटॉप पर डाउनलोड कर वायरल कर दिया गया। सभी परीक्षा केंद्र पर जैमर लगा हुआ है। अभ्यर्थियों की फ्रिस्क फ्रिस्किंग कर परीक्षा केंद्र में प्रवेश दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद परीक्षा प्रक्रिया को प्रभावित करने के लिए ऐसा किया गया है, ठीक है। यानी कि इनका कहना ये है कि अगर इनका पूरी तरह से अगर फ्रिस्किंग होता है उसके बाद, मतलब इनका कहना ये है कि अगर कोई पे, क्वेश्चन पेपर जो बाद में इसको लेके अपने लैपटॉप में स्क्रीनशॉट करके ऐसे ही वायरल कर दिया गया, ठीक है। लेकिन देखिए पूरा मामला क्या है, जांच होने दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए अनिल नाम के अभ्यर्थी का प्रश्न पत्र आया सेंटर से बाहर। लैपटॉप पर बारह नंबर का प्रश्न और उसका वैकल्पिक उत्तर लैपटॉप पर वायरल हो रहा है। उसी प्रश्न पत्र पर रोल नंबर से अभ्यर्थी की जानकारी मिली। अभ्यर्थी अनिल कुमार है और वह के एस एम पर परीक्षा दे रहा था। परिषद ने कहा कि सोलह अगस्त की प्रथम पाली की परीक्षा सवा बारह बजे दोपहर के समाप्त हुई थी, ठीक है। दिन के करीब दो बजे एक अभ्यर्थी ने परिषद को सूचित किया कि प्रश्न पत्र वायरल है। कुछ अन्य लोगों ने भी ईमेल से प्रश्न पत्र वायरल होने की सूचना परिषद को दी, ठीक है।
उसके बाद देखिए यहाँ पे परीक्षा एजेंसी सवालों के घेरे में, ठीक है, जो परीक्षा जो एजेंसी है सवालों के घेरे में देखिए कैसे अमीन बहाली की परीक्षा सिफी ले रही है। सिफी को लेकर सोशल मीडिया पर अभ्यर्थी सवाल खड़ा कर रहे हैं कि सिफी के 10 कर्मियों को साल 2018 में सीबीआई ने गिरफ्तार किया था, ठीक है, उन पर एसएससी की परीक्षा में प्रश्न पत्र वायरल करने का आरोप लगा था। सोशल मीडिया पर अभ्यर्थी यह सवाल खड़ा कर रहे हैं कि बिहार एसएफसी की परीक्षा भी सिफी कराई थी और इस मामले में खगोल थाना में केस दर्ज हुआ था, तीन लोग गिरफ्तार हुए थे। अब सवाल यह है कि जिस एजेंसी पर ही सवाल खड़े कर रहे हैं उसे ही जांच का जिम्मा क्यों दिया गया, ठीक है, तो ये लोग सवाल खड़ा कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए परीक्षा माफिया का ऑडियो वायरल कर रही है, कह रहा एलआरसी का कैंडिडेट है तो बताएं। देखिए इसमें क्या है सच्चाई है, अभी दैनिक भास्कर वाले पुष्टि नहीं कर रहे हैं, लेकिन फिर भी देखिए परीक्षा यहाँ पे इधर शुक्रवार को एक ऑडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। वायरल ऑडियो में आशुतोष नाम का सेटर और एक युवती आपस में बात कर रही है। आशुतोष युवती से कह कह रहा है कि एलआरसी की परीक्षा सत्रह अगस्त तक चलेगा, ठीक है, चलेगी, कोई कैंडिडेट है तो बताएं, हंड्रेड परसेंट काम होगा, पाँच लाख देना होगा, परीक्षा के बाद पैसा लेंगे जब अभ्यर्थी कह देगा कि प्रश्न पत्र उत्तर मिल गया था। हालांकि दैनिक भास्कर इस वायरल ऑडियो की पुष्टि नहीं करता है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे बड़ा सवाल, सबसे बड़ा, जब सेंटर पर जैमर लगा है तो अभ्यर्थियों का फ्रिस्किंग हो रहा है तो पेपर बाहर कैसे आया? परिषद ने कहा कि अभ्यर्थियों की फ्रिस्किंग के बाद ही उन्हें परीक्षा केंद्र में जाने दिया जाता है। परीक्षा अवधि समाप्त होने के बाद स्क्रीनशॉट लेकर किसी ने उसे लैपटॉप पर डाउनलोड कर वायरल किया है। अब सवाल यह है कि इतनी जांच के बाद कोई स्क्रीनशॉट कैसे ले सकता है? तो देखिए पेपर में आज यही दिया हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है, बाकी इतना ही न्यूज़ है आज का इससे रिलेटेड। और ये पेपर अभी देखिए इसको जांच होने दीजिए, बाकी बात एग्ज़ाम जो पोस्टपोन होगा या नहीं होगा या क्या होगा अभी कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में।